दोस्तों, अगर आप लेजी पे का जो बैलेंस है, अगर आप उसे पूरा बैलेंस को बैंक में अगर लेना चाहते हैं तो कुछ चार्ज आपको देना पड़ेगा, आप उसे बैंक में ले सकते हैं। काफ़ी इस ट्रिक के ऊपर वीडियो बने हैं और हमने भी सोचा कि इसके ऊपर आपको एक वीडियो बनाकर दूं और आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा इंफॉर्मेशन बताऊं, कैसे आपको पेमेंट करना है, कैसे आपका लिमिट इंक्रीज होगा, पूरा इंफॉर्मेशन इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। मेरा आपसे विनती है, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना और एक लाइक करके जरूर जाना। तो आपको ले चलते हैं प्ले स्टोर के ऊपर और एक ऐप है उसे डाउनलोड करना है। काफ़ी लोग जानते हैं उसके बारे में, बट मैं पूरा इंफॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और भी टाइम बताऊंगा कैसे आपको बिल पेमेंट करना होता है लेजी पे का। तो पूरा डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं, आपको ले चलते हैं इसके ऐप के अंदर। दोस्तों, मैंने प्ले स्टोर को ओपन कर लिया है और इस ऐप का नाम है komparify. दोस्तों, इससे मैंने अभी ट्रांजैक्शन किया है, मैं आपको दिखा दूंगा और फिर से मैं ट्रांजैक्शन करने जा रहा हूं। इसके ऊपर काफ़ी यूट्यूबर ने वीडियो बनाए हैं, बट इसमें पूरी तरीके से समझा के कोई नहीं बताया है। तो हम इसमें आपको पूरा इंफॉर्मेशन बताएंगे। आपका पैसा अगर मान लो फेल्ड होता है तो कैसे वो रिफंड होता है, कैसे क्या है, पूरा प्रोसेस आपको मिलने वाला है। तो पहले मैं आपको दिखा दूं मेरे लेजी पे में कितना बैलेंस है। तो मैंने अपने लेजी पे को ओपन किया है। मेरे लेजी पे में मुझे चार हज़ार की लिमिट मिली थी और लोगों को ज़्यादा लिमिट मिला है, बट मैंने कभी यूज नहीं किया। अपने लाइफ में पहली बार मैंने वन टाइम पहली बार यूज किया है। मैंने इसमें टाटा स्काई का रिचार्ज किया है तीन सौ दस रुपीज़ का, वो डेट आप देख लो आज का है। और मैंने komparify से जो है एक हज़ार चार रुपये का ट्रांजैक्शन किया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, जो कि आज के रेट का है। मैं फिर से एक ट्रांजैक्शन करता हूँ आप लोग को दिखाने के लिए। बट मैं आपको तो लेजी पे का जो पेमेंट होता है आपको मंथ में दो बार करना होता है। आपका बिल पंद्रह तारीख को जनरेट होगा और मैं आपको बता दूं आपको पेमेंट करना होता है बीस तारीख के पहले पहले, और फिर से आपका बिल जनरेट होगा एक तारीख को और पे करना होगा तीन तीन तारीख को। तो यहाँ पे अगर आपने अपने ई सी एस को इसमें ज्वाइन किया है तो पैसा आपका बैंक से कट जाएगा। यहाँ पे आप लोग एक सिस्टम देख लो। अगर आप पैसा मैनुअल पे करना चाहते हैं अपने आप जैसे लिमिट पे, जैसे मान लो आपका ये लिमिट इसे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको पे नाउ का ऑप्शन सामने ऊपर ही आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाएगा, बट मैं अभी पे नहीं करूँगा। तो आप यहाँ पे अपना UPI, debit card, credit card से भी पेमेंट कर सकते हैं। आप ले चलते हैं आपको हम जो है ऐप के अंदर कैसे आपको पैसा बैंक में लेना है। komparify को मैंने ओपन कर लिया है और इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी से आपको इसमें लॉगिन करना पड़ता है अकाउंट बना के। जैसे आप लॉगिन कर लोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे काफ़ी सिस्टम, काफ़ी ब्यौरा है। तो मान लो अगर आपको इसमें पैसा बैंक में लेना है तो यहाँ पे जैसे आप बाय वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है डिजिटल गोल्ड का। देखो दो इसमें तरीके हैं, आपको इसमें लॉस होने वाला नहीं है। तो यहाँ पे आपका जो सेफ गोल्ड में जो रजिस्टर नंबर है वो नंबर डालना पड़ेगा, फिर आप उस पैसे को तुरंत ही अपने बैंक में ले सकते हैं। अगर आप पेटीएम में लोगे तुरंत मिलेगा, बैंक में 24 से 48 घंटे लगते हैं। तो पेटीएम में लेके आप वॉलेट फ्री है, इस समय पेटीएम वॉलेट टू फ्री है, आप बैंक में तुरंत कर लो। तो यहाँ पे आपको रजिस्टर नंबर डालना पड़ेगा जो आपका सेफ गोल्ड का है। तो फटाफट मैं नंबर डाल देता हूँ, यहाँ पर मैं अपना नंबर डाल देता हूँ फटाफट। यहाँ पर जो है जस्ट सेकेंड, तो मैंने यहाँ पे नंबर डाल दिया है। <clears throat> तो यहाँ पे आ, मैं एक अमाउंट डाल लेता हूँ, एक सौ बारह रुपीस मैं डालता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने एक सौ बारह रुपीस मैंने डाल दिए हैं। सॉरी, यहाँ पे एक सौ बारह रुपीस एक सौ दस ही करते हैं। तो यहाँ पे जैसे आप एक इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक ये ले लेगा। तो यहाँ पे और हम बढ़ा के करते हैं, एक सौ पंद्रह करते हैं, जो कि मुझे मिल जाए एक सौ बीस करते हैं, देखते हैं कितना मिलता है। तो एक सौ अट्ठारह मिल रहे हैं। यहाँ पे मैं एक सौ सोलह रुपीस करता हूँ तो यहाँ पे एक सौ तेरह मिल रहे हैं। अगर मैं एक सौ अट्ठारह करूँगा, क्योंकि मुझे कुछ ट्रिक लगाना है, तो यहाँ पे आ, मैं जो है एक सौ सत्रह रुपीस करता हूँ। और यहाँ पे देखिए जैसे आप अमाउंट यहाँ पे फिल करोगे तो इस पे क्लिक करना है गोल्ड ग्राम पे, ऑटोमेटिक जितना जो लाइव रहेगा वो ले लेगा। तो अब यहाँ पे जैसे कि मान लो अगर आपको पंद्रह सौ करना, एक हज़ार करना है, तो आप एक बार में एक हज़ार ही करना, पंद्रह सौ करना, आप बड़ा अमाउंट नहीं कर सकते हो। आप एक बार में दो से तीन बार कर सकते हो। तो फटाफट मैं यहाँ पे एक सौ तेरह रुपये कर रहा हूँ, अभी मैंने किया था, मैं रिचार्ज पे क्लिक करता हूँ। जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने नीचे देखोगे तो एक ऑप्शन आ जाएगा लेजी पे का। जस्ट नीचे यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे इस पे क्लिक करना है, आपको अमेज़न का भी ऑप्शन आ जाएगा, बहुत सारे ऑप्शन है, मूवी का भी ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं इस पे क्लिक करता हूँ। जैसे क्लिक करोगे जो रजिस्टर नंबर है वो आपको यहाँ पे डाल देना है। तो फटाफट मैं रजिस्टर नंबर डाल लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी क्लिक करना है, जस्ट सेकेंड वेट। तो यहाँ पे देखो मैंने अपना नंबर डाल दिया है और हमारे पास एक ओटीपी आएगा और ये ओटीपी जो है फोर डिजिट का होता है, बट यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट का डालने के लिए बोलता है, बट आपको डालना है ओनली फोर डिजिट का। तो यहाँ पे डाल के आपको वेरीफाइड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो फटाफट मैं यहाँ पे ओटीपी पहले डाल लेता हूँ कि ओटीपी आया है कि नहीं आया है। जस्ट सेकेंड वेट, आ गया है, बट ओटीपी फोर डिजिट का ही आएगा, सिक्स का नहीं आएगा, बट यहाँ पे मांगता है सिक्स डिजिट का। तो आप फोर डिजिट का डाल के जैसे आप वेरीफाइड पे क्लिक करोगे ये तुरंत प्रोसेसिंग लेगा और तुरंत पैसा कट जाएगा आपके लेजी पे के वॉलेट से। तो यहाँ पे अभी थोड़ा सा प्रोसेस कर रहा है, मैंने ओटीपी तो सही सही डाला है। अब देखते हैं कि ये यहाँ से आ, ये जो है कटता है कि नहीं कटता है, शायद कुछ प्रॉब्लम हो गया था क्या। जस्ट सेकेंड, सॉरी, मैंने यहाँ पे डाल दिया था ओटीपी गलत, सॉरी यहाँ पे ओटीपी मुझे सही डालना पड़ेगा, तो मैंने सही डाल दिया है। अब मैं ट्राई करता हूँ दोबारा, अब देखता हूँ होता कि नहीं होता है। तो अभी थोड़ा से प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि ओटीपी मैंने एक बार गलत डाल दिया था, तो मुझे रिसेंड ओटीपी करना पड़ा। सॉरी, मैं फिर से ओटीपी एक बार मंगवाता हूँ, जस्ट सेकेंड वेट। जो है अपना गलत ओटीपी डाल दिया, इसीलिए अभी ये लॉक कर दिया है। तो अभी ये लगता है कि 24 से 48 घंटे बाद ये फिर से होगा, अनलॉक होगा। तो इसके लिए ये पेमेंट को मैं नहीं कर पाया हूँ, बट मैंने अभी जस्ट 1000 कुछ रुपए का पेमेंट किया था। मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ कैसे आपको करना है। आप लोग इस वीडियो से ज़रा से डिमोटिवेट नहीं होंगे, पूरा इन्फॉर्मेशन बताऊँगा। तो यहाँ पर मैं कैंसिल करता हूँ इसे क्योंकि ये गड़बड़ा गया, सॉरी कुछ दिक्कत हो गया। तो जैसे आप यहाँ पर कर लोगे, आपका जब पेमेंट आपका सक्सेसफुल कट जाएगा, एक ऑप्शन है चेक गोल्ड ट्रांजैक्शन का, इस पर क्लिक करोगे तो अगर आपने जो ट्रांजैक्शन किया है अगर वो सक्सेसफुल हुआ रहेगा तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, आपका लिखा हुआ यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ पूरा आ जाएगा, डेट टाइम कितना है। तो आपको यहाँ पे सेल गोल्ड पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे आपका बैलेंस शो करेगा। यहाँ पे भी जीरो शो करेगा कि मेरा कोई नहीं किया नहीं है। तो यहाँ पे आपको वो जो यहाँ पे ऊपर दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे डाल देना है, अमाउंट यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे एक ऑप्शन देख रहे हो बैंक ट्रांसफ़र यूपीआई, आप पेटीएम वॉलेट चूज़ करना, तुरंत पैसा आ जाएगा। और इसके बाद आप वॉलेट से पैसा बैंक में ट्रांसफ़र कर लेना, तुरंत पैसा अकाउंट में मिलता है। बट यहाँ पे देखो लिखा है कि आपका तीन दिवस में बैंक ट्रांसफ़र होता है, बट पेटीएम में तुरंत देते हैं। अगर मान लो आपका ट्रांजैक्शन फेल्ड होता है तो मैं आपको तरीका और बता दे रहा हूँ। एक देखो यहाँ पे एक ऑप्शन लिखा हुआ आ रहा है, तीन बार पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखोगे एक ऑप्शन आ रहा है रिचार्ज पॉइंट का। जैसे आप रिचार्ज पॉइंट पर क्लिक करोगे, अभी यहाँ पे देखो अड़तीस रुपये बैलेंस बचे हैं। तो इसको अगर मान लो पैसा बैंक में लेना है तो इसके लिए क्या करना है मैं आपको देखो बता रहा हूँ। यहाँ पे एक ऑप्शन है, देखोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन है शॉपिंग का। शॉपिंग पे क्लिक करोगे तो आप अमेज़न का वाउचर ले सकते हो। अगर वो पैसा आपका मान लो अगर अटक जाता है तो आप इसे अमेज़न का वाउचर परचेस करके आप अमेज़न में ऐड करके आप स्नैप पे पैड किया ऐप से बैंक में ले सकते हो। आपका चार्जेस समझो जितना यहाँ उतना वहाँ लगेगा, कोई डिफरेंस नहीं है। तो बहुत व्यवस्था अच्छा है, जो कि मैंने आपको बता दूँ, जस्ट मैंने अब भी लिया वाउचर। चलो मैं आपको प्रूफ दिखाता हूँ, आपको विश्वास नहीं हो जाएगा, जस्ट सेकेंड वेट। तो देखो मैंने यहाँ पे अपना मेल आईडी ओपन किया है, देखो मेरा ए अमेज़न का वाउचर कोड है। और मैं आपको बता दूं, आप डेट यहाँ पे देख सकते हो, <coughs> ये डेट यहाँ पे देख लो मेरा छः बज के बयालीस मिनट पे मैंने इसको परचेस किया था। डेट देखो उन्नीस जुलाई जुलाई दो हज़ार इक्कीस है, तो मैंने आज ही लिया है। और यहाँ पे देख लो मैंने komparify से मैंने इसको परचेस किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका लोगो भी आ रहा है। तो मैंने कोई फेक बताया नहीं है, रियल बताया है, बट मेरा लॉक हो गया है इसलिए मैं ऐड नहीं कर पा रहा हूँ। अगर मेरा ऐड होगा तो मैं आपको ज़रूर एक वीडियो बनाकर और देने वाला हूँ। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक करके ज़रूर जाना, दोस्तों में शेयर कर देना। आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।